एक चोटी लेटकी, जब से वो 6 साल की थी, तब से लेकल 17 साल तक वो एक बुड़े आदमी के साथ रहती है जब ये 17 साल की होगी, तब ये दोनों शादी करने वाले होते है इसके बात क्या होते है, ये जानने के लिए दबाओ 2005 की मुवी मैं आपको एक्स्टोरी कहा जारी ही, क्या हो रहा है तो इसके लास्ट में मैं आपको एक पूरा एक्स्ट्रीनेशन दूँगा, कि जो इवेंट्स थे, ये क्यों हो रहे थे ये बहुत ब्यूटिफुल मुवी है, तो डारेकली स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है, और हमें ओल्ड मैन दिखता है उसके पास बोग एन एरो होते है, इस बोग को वो स्टिंग्स बानता है और इससे एक वाइलिन के तरह डिवाइस बना लेता है इसके साथ जो लड़की है, वो हमें दिखती है इसके आखों पर ये काजल लगाते हैं, और इसके बाद ये म्यूजिक बजा रहा है ये दोनों जो होते हैं, एक बोट पर रहते हैं एक फिशिंग बोट होते हैं, इस बोट को ये ओल्ल मैन रेंड करता रहता है आज भी कुछ लोगों को इसने ये रेंड किया होता है जब ये लोग फिशिंग करने के लिए आते हैं, तो इस लड़की को देखते हैं इसे अपने पास बुलाते हैं, ये दोनों जो हैं, इनकी रिलेशनशिब इने पता नहीं है ये इस लड़की से बुछते हैं, वो तो तुम्हारे ग्रैंड फादर नहीं है न, तुम रात में एकसाथ सोते होंगे ये उसकी मजाग ले रहे होते हैं, तब ये ओल्ल मैन अपना बो एन एरो लेता है और उन पर चलाता है ये दो लोग जो होते हैं, ये डर जाते हैं, ये दोनों फिशिंग करने लग जाते हैं, इसमेंसे एक आदमी कहता है कि इन दोनें डिसाइड किया है, कि जब ये 17 साल के होगी, तब ये दोनों शादी करने वाले हैं उसका फ्रेंड उसे कहता है कि अपने अपने फीशिंग करो नेक जो बो आएगा वो तुमारे बॉड़ी में ही घुसेगा ये old man जो है ये fortune बताता है अभी अभी हमें जो दो लोग दिखाये गए है उसमें से एक आदमी को उसके fortune बता करनी है वो old man को कहता है कि मेरे और मेरे wife के जो संबन्द है वो ठीक नहीं चल रहे है क्या तुम मुझे मेरी fortune बता अगर समझा सकते हो इस तरह से old man fortune कैसे बताता है इसकी मेंतर में दिखाये गई है जिस boat पर ये रह रहे होते है इस boat पर एक जुला होता है ये लड़की जुले वर बैठती है और इसके बाद ये old man bow and arrow लेता है इस जुले के पीछे ही बुद्ध की painting होती है जब ये लड़की जुला जुलती है तो bow and arrow से ये बुद्ध की मूर्थी पर bow मारता है ये इस लड़की को लग सकते है पर ये लड़की उस वर बहुत ज़ादा trust करती है old man का निशाना कभी भी नहीं चुकता जब ये तीन arrow चलाता है तो ये लड़की old man के पास आती है ये actual में ये लड़की बता सकती है ये इसके कान में message देती है ये old man विचे इस आदमें ने पूछाता उसको सब कुछ कह देता है ये message क्या है ये हमें सुना है नहीं देता पर ये जो आदमी है ये message सुन कर बहुत इसके बाद ये fishing करने वाले दोनों जाते हुए हमें दीखते है अब इन दोनों का क्या routine है ये हमें पता चलता है ये जो लड़की है ये भी bow and arrow की practice करती है ये जो old man है इसके पास एक और boat है इस पर वो शेहर जाकर आता है जो भी सब supplies जगरा होते है ये सब वो लेकर आता है ये लड़की कभी भी शेहर नहीं गई है जबसे उस 6 साल की थी अब वो 17 के होने वाली है तब तक वो पूरी world से दूर रही है ये old man इस लड़की को नहिलाता है रात हो जाती है तब अपने bow and arrow से वो एक instrument बना लेता है ये instrument बोट के उपर जाकर वो बजाते रहता है ये एक तरह का meditation represent करता है arrow as a powerful weapon और meditation ये दो तरीके से हमें दिखाया जाता है रात में हमें दिखता है कि old man इस लड़की के पास आता है measuring tape इसके पास होती है और उसकी height क्या हो गई है ये वो देखता है फिर वो calendar के पास जाता है calendar में जाकर आज का दिन जो खतम हो चुका है इसको mark कर देता है यहां में दिखता है एक मंद के बाद ये लड़की 17 साल की होने वाली है और calendar पर लिखा होता है कि इस दिन पर ये दोनों शादी करने वाले है नेक्स दिन ये old man फिर से supplies लेने के लिए जाता है इसके बाद हमें ये लड़की खाना खाते हुए string से instrument बजाते हुए जूला जूलते हुए और पूरे boot पर खेलते हुए में दिखती है जब ये old man वापस आता है तो इसके supplies में इस लड़की के लिए boots भी होते है ये जो boots होते है ये इसे अभी वो देने नहीं वाला होता आज उसने जो shopping की है इसमें clothes है ये इनके शादी के clothes है ये जो सामा ने एक cover में वो lock कर देता है इसके बाद हमें फिर से दो आदमी दिखाए करे है वो fishing करने के लिए आये हुए थे इस लड़की को पास बुलाते है इनके पास एक मचली होते है उसके कपड़ों में उटालते है इसे वो field करने कोशिश करते है पर old man बाव लेता है और एक जगा प पास आते है और उसे unconscious कर देते है लेड़की के पीछे लग जाते है पर लेड़की वहाँ से भागने लग जाते है इस boat में अलग-अलग जगा से भागते हुए boat के terrace पर आ जाती है इसके बाद वो bow and arrow लेती है और इन दोनों पर निशाना लगाती है इन दोनों को मार सकती है और इसके बाद ये दोनों डर कर वहाँ से चले जाते है अब next scene में और कुछ लोग fishing करने के लिए आते हुए हमें दिखते है ये जो लड़के होती है इसी के ही age का एक लड़का वहाँ आता है इस लड़के को देखते ही उसे इसके प्रती attraction हो जाता है इसे देखकर smile करती है इसे देखकर उसे बहुत ही अच्छा लगता है इस लड़के के पास headphones होते है इसके पास जाती है और इस headphones को पहन लेती है ये song सुनना उसे बहुत ही अच्छा लगता है इस लड़के को भी questions होते है ये पुछता है तुमारी age क्या है तुम school में कहा पढ़ती हो तुम क्या से निकाल लेता है ओ से अंदर बेख राता है रात में old man इस लड़ी को जब नहला रहा होता है तो ये लड़का ऊपर से देखता है ये लड़की भी उसे देख कर स्मार करती है नेक्स दिन इस लड़के की जो फादर है, ये इस old man के पास आते हैं, को कहते हैं, के मेरा बिजनिस सही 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 नहीं चल रहा, कै मेरी fortune तुम बता सकते हो? इसके बाद जो सब इनका वे होता है, जिस तरह से fortune बताते हैं, ये सब होता है, Old man बो चलाता है, ये लड़की जुला जुलती है, इस लड़की के पास से ही arrow चले जाते है ये लड़का ये सब देखता है, जब लड़के के father को old man fortune बताता है तो उसके father बहुत खुश हो जाते है, इसके बाद ये लड़का फिर से जाने वाला होता है जाते जाते हैं, अपने जो headphones है, इस लड़की को देखकर जला जाता है जब ये headphones old man देखता है, तो इस पर गुसा हो जाता है ये headphones उसे चीन लेता है, और locker में burn कर देता है इसके बाद हमें फिर से इनका routine दिखाया जाता है ये जो सब पहले करते थे, ये वो फिर से कर रहे है रात में इनका जो bed होता है, लड़की नीचे सोती है और इसके उपर के bed पर ये old man सोता है लड़की का हाथ पकड़ कर इसे सोना अच्छा लगता है जब ये old man फिर से city में चला जाता है तो उसके locker में क्या है, ये ये लड़की देखना चाती है इसमें इनके शादी का सब सामान होता है लड़की के जो clothes होते है, ये पहन लेती है पूरे boat में वो घुमती है जो headphone उस लड़के ने इसे दिये थे, ये भी वो पहन लेती है यहां में इस headphone के जो wire है, ये audio device से connected नहीं है, यहां में दिखता है यानि कि इस लड़की ने इसे headphone दिये है, इसलिए इसे पहनने है रियल वर्ड का जो connection है, ये इसे चाहिए है old man जब वापस आता है, तो उसके headphone लेने के लिए, वो इस पर cheer गई होती है ये इसके पास आता है, और smile करता है इससे उसुला करना जाता है, पर ये वहां से उठकर चली जाती है और एक आदमी यहां fishing करने के लिए आया होता है इसके पास आती है, और उसके कंदे पर सर रखकर सो जाती है old man बहुत ज़्यादा जिलस हो जाता है ये इसको उठाता है और boat में बन कर देता है जो आदमी था, वोसे भी यहां से भगा देता है इसके बाद के scene में हमें ये लड़की आकाश में plane देखती हुए दिखती है real world की जो भी सब चीज़े होती है ये इसे बहुत ही intimidating लगती है इस रात हमें दिखता है कि old man calendar के पास आता है इस day को mark कर रहा होता है तभी इसे एक idea आती है next month अभी भी दूर है इसको जो passion से ये खतम हो रहा है अगले कुछ दिन वो mark कर देता है यानि कि ये दिन गुजर चुके ऐसा हो pretend करता है ये लड़की भी ये देख रही होती है आज उस आत्मी के साथ इंसिडेंट हुआ है और ये उससे बात भी नहीं करे उससे लग रहा है कि इससे दूर जा रही है इसलिए जल से जल इससे अपने पास बुलाना चाहता है next year में bow and arrow की practice करते हुए में दिखती है और वहाँ old man भी बेटा हुआ होता है ये old man पर निशाना लगाती है ये भी उसके आख में आख डार कर वही बेटा रहता है ये लड़की फिर अपना mind change कर लेती है अब थोड़े दिनों बात हमें जो लड़का वहाँ आया था वो फिर से आता हुआ दिखता है ये लड़की को बोट में दूसरी जगा लेकर जाता है ये लड़का फिर उसे बात ही करने रख जाता है ये लड़का कहता है कि क्या तुम्हें पता है कि वो क्या फिल करती है इस लड़की को तुम बान कर नहीं डख सकते इस लड़की के जो पैरन्स है ये भी उसे ढूड़ना चाहते होंगे मैं इने ढूड़न लोंगा और फिर से वापस होंगा इस दिन ये लड़का और इसके फादर इन दोनों के ओल्ड मैन वहाँ से भगा देता है ये लड़का यहाँ से चला गया है तो इस लड़की को बहुत ही बुरा लगता है इसे भी इस लड़की की बीछे जाना होता है जो ओल्ड मैन के पास बोट होती है इस पर वो ज़र जाती है इस boat को स्टार्ट करती है और वहां से जाने वाली होती है तब ये old man ने देख लेता है इस boat में जड़ जाता है और इस boat को रोग लेता है इसके बाद इस old man का जो patience है ये खतम हो जाता है इनके जो bed से ये एक दूसरे के ऊपर है तो इस bed को काट देता है साइड में इन दोनों को लगा देता है ये लड़की बहुत ही दुखी होती है पर तभी इससे देखता है कि जो लड़का है ये वापस आ चुका है ये old man को एक pomlet दिखाता है इसमें लिखा होता है कि ये जो लड़की है ये missing है इसके parents इसे डोन रहे है इस old man को ये बदाता है पर ये old man इस pomlet को नीचे फिक देता है लड़की को ये लड़का कहता है तुम्हें real world में जाना पड़ेगा और ये old man अभी एरोज चला नहीं सकता जब रात में ये दोनों सोय होते है तो old man फिर से इसका हाथ पकड़ना चाता है पर इस बार ये इससे हाथ पकड़ने नहीं देती है इससे control करने की कोशिश करता है पर इससे हो एक जाबड लगा देती है अब ये old man इस पर नाराज होता है इससे बात नहीं कर रहा होता है दूसरे दिन जब ये बोट पर अकेला बेठा होता है तो लड़की उसके पास जाती है ये उसके पास जाकर उससे पता रही होती है कि प्लीज उस पर नाराज मत हो इसका जो गुस्ता होता है ये वो निकालना जाती है वोट रिपेर करते करते इस old man को चोट लगी होती है ये चोट ये लड़की पोच रही होती है old man इस पर बहुत जादा गुस्ता होता है तो इससे slap करते रहता है तो ये लड़का इस लड़ जाएगा, ओल्ड मैन भी इसके लिए महान जाता है, जब फिर से इस लड़की के पास से एरो चलाता है, तो लड़का अभी सहन नहीं कर पाता है, जिस जुले पर ये लड़की होती है, इस जुले को वो काट देता है, यानि कि इस लड़की को कोई भी हाम ना हो, जो फॉर्च फिर बाहर फिक देता है, नेक्स दिन ये लड़का और लड़की बोट में बेटका जा रहे होती है, तो इस बोट को बानने के लिए जो डोर होती है, ये डोर का फंदा बना लेता है, ओल्ड मैन अपने नेक को ये बान लेता है, वो सुसाइड करना चाहता है, ये बोट पास आकर उसे हग कर लेती है, ये दोनों एक दूसरे एक कंदे पर रोने लग जाते है, इन दोनों ने एक दूसरे को रिजेक कर दिया था, पर अब फिर से इन दोनों ने एक दूसरे को एकसेप्ट कर लिया है, अब मैं दिखता है, ये शादी के जो सब क्लोट से गरा होते ये खटा कर दिये जाते है ये अब भी क्लोज पहन लेते है एक दुसरे को रिडी करते है अब ये दोनों शादी करने वाले होते है ये लड़की भी मेकप करती है सब सामानों लगाते है जो सब वीधी होती है ये की जाती है एक दुसरे को स्विट्स किलाते है और इसके बाद इनकी शादी खत्म हो जाती है Old Man के पास जो छोटी बोट होती है इस पर वो बैटकर दोनों हनीमून के लिए आगी चले जाती है जो लड़का होता है यह बड़ी बोट पर ही रुखता है जो वीधी होई थी यह एक मुर्गा और मुर्गी थी यह लड़का फिर मुर्गा मुर्गी फास बेटता है और इस मुर्गी को मारने लग जाता है यह सिन रिप्रेजेंट करता है कि जो लड़की है इसने बहुत बड़ी मिस्टेक किया इसे वो बचाना चाहता था पर यह बचना नहीं चाहती थी अब में दिखता है कि यह जो Old Man है यह सब कपड़े इस लड़की को उतरता है वो इसके बाद अपना बो निकालता है और यह बजाने लग जाता है यह लड़की यह मुजिक सुनते सूँ जाती है अपना यह स्वान्ग खतम करकर यह Old Man खड़ा हो जाता है एक arrow लेता है आकाश में छोड़ता है और इसके बाद यह पानी में कूच जाता है यह old man यहां suicide कर लेता है यह जो boat है यह फिर से इस लड़की के पास आ जाती है यह लड़की जब सोई हुई होती है तो अपने आपको please करने लग जाती है जब वो उठती है तो इस लड़की के साथ में वो वर्ल्ड में जाते हुए में दिखती है यह यह movie end हो जाती है पर actual में हुआ क्या यह हम अब analyze करेंगे जैसे हमने पूरे movie में देखा था कि जो old man था इस लड़की को उसके बच्पन से यहां रख रहा था जो real world था इससे वो उसे दूर रखना जाता था यह जो old man होता है यह बाओ को भेपन भी बना लेता है वो उसे instrument भी यानि कि एक तरह का meditation और किसी को मानने का साधन यह जो old man है इस लड़की को दुनिया में जो सब दूख है जो सब चीज़े है यह सब experience करने से दूर रखना जाता है अलग-अलग लोग जब यहा आते है तो real world में रहते है तो इनसे प्रभावेते लड़की होती है यह लोग जब यहा आते है तो इस लड़की की curiosity यह represent करते है जो सब चीज़े इसके पास है इसके beyond उसे जाना है यह scenes represent करते है हम देखते है कि जो सब लोग आते है इसके साथ सोना जाते है इसका शोशन करना जाते है फिर भी जब लड़का वहाता है तो ये फिर से उसके साथ इस वर्ल में जाना चाती है जिस वर्ल में जाना चाती है ये पैन से भरा हुआ है बहुत सारी गलत चीज़े इसे वहाँ देखने के लिए मिलेगी बहुत बैड एक्सपरियंस इसके हो सकते है फिर भी इसे ये ही एक्सपरियंस करना है जब उसके एज का ये लड़का वहाता है तो इससे वह बहुत ज़्यादा कनेक कर पाती है रियल वर्ल की जो सब चीज़े होती है इससे वह अटेस्ट हो जाती है ओल में का इस लड़की वर्ल कंट्रोल था वो उसे हमेशा के लिए प्रोटेक्ट करकर अपनी बनाना चाहता था पर जब लड़का आया जो सब चीज़े होई उसके बाद उससे पता चल गया था कि उस लड़की पर इसका कभी भी कंट्रोल नहीं था लड़की जो है यह free है इसकी decision वो ले सकती है और इसे world को देखना है तो इसे देखना चाहिए यह इसे एक जगा पर बान कर नहीं रख सकता इसलिए इस लड़के के साथ उसे वो जाने देता है इसे वो जिड़ा होता है फिर भी इसे वो accept कर लेता है लड़की इसके पास फिर से वापस आ जाती है थोड़े से moment के लिए इसे अपना बना लेता है पर इसे मालूम है कि इसे इसे छोड़ कर जाना पड़ेगा ये फिर suicide कर लेता है और ये लड़की हमें एक board में अपने आपको प्लीस करते हो दिखते है जिस सीन में अपने आपको प्लीस करते हो दिखाई गई है ये reason करता है कि अब वो सब experience कर रही है जिस जगा पर वो confined थी अब उस जगा पर वो नहीं रहने वाली पूरे world को experience करने वाली है उसके अंदर की जो सब desire थी अब वो बाहर आ रही है इसके बाद लड़का और लड़की हेलवर्ड में चले गए थे और जहां वो रह रह रही थी ये board अब डूप चुकी है ये movie हमें freedom, jealousy, ego, curiosity ये बहुत सारी चीज़ों के बारे में सिखा कर जाती है अगर आपको वीडियो अच्छा लगाओगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करतीजेगा मैं इस तरह से बहुत सारी movies लेकर आता रहे तो प्लीज चैनल को subscribe कर दीजिए और bell notification icon बे दवाना मत भूले ये ये आपको सब movies मिलती रहे है वेसे मिलेंगे एक नई movie के साथ सब तक के लिए thank you और आप अपने आपका खैल रखिया